हेलो फ्रेंट्स मेरे इस ऊडूब चलने में आपका फिर से एक बार स्वागए थे और आज की इस वीडियो में हम लोग आइडियल के डेफिनेशन को देखेंगे फ्रेंट्स तो friends ideal का जो definition होता है वह इस परकार से हैं कि friends सबसे पहले हम लोगों ले ले लेते हैं कि late r plus और multiplication की case में कोई एक ring है यानि late r plus dot be a ring और friends हम लोग एक non-impery subset एस ले लेते हैं आर का late s b non non-impery subset of friends हम लोग नहीं यहां पर ले लिया said to be an ideal of r if friends अगर r कोई एक ring है और s कोई non-impery subset है आर का तो उनको s को ideal बोलेंगे जब यहां दो condition को satisfy करेगा friends इसका जो पहला condition है वह पुछ इस परकार से हैं कि प्रेंट से माल लीजिए कोई दो इलेमेंट जीजिए कि a और b अगर s पर बिलोंग करता हो इंप्लाइज ए प्लस माइनस बीवी क्या होना चाहिए friends एस पर बिलोंग होना चाहिए और friends इसको अगर आप बोलिएगा that is जो s plus क्या होगा friends is a subgroup होगा subgroup यह फ्रेंट इसका पहला प्रोपर्टी और फ्रेंट इसका दूसरा प्रोपर्टी है वह कुछ इस परकार से हैं कि देखे friends यह हो जाएगा यह आर यह आरे यह पर बिलोंग करेगा तो फ्रेंट यह जो एस होता है अगर यह दो कंदिशन को सिटिस्फाइब कर करता है थो उसको हम लोग आइडियल बूलेंगे श्रेक friends तो अब फ्रेंट इसमें दो परकार्कार आईडियल होगा friends अब एक लेट आईडियल और एक राइट आइडियल तो आएए दोनों को बारी बारी से जान लेते हैं कि आखिर में लेट आइडियल क्या है और राइट आइडियल क्या है ठीक तो सबसे पहले फ्रेंट्स अम लोग देख लिए लिटे हैं लेट आइडियल को लेट आइडियल ठीक फ्रेंट्स सबसे पहले हम लोग लेट आइडियल के देफिनेशन को देख लिए लेट आइडियल का फ्रेंट्स तो डेफिनेशन है वह पुछ इस फरकार से है कि लेट लेट अस बी आ नन नन इंपटी सबसेट और मालिजे फ्रेंश फ्रेंट्स को एग नन इंपटी सबसेट आर का इस जैड टू बी आ लेट अडियल आफ और इप फ्रेंट्स अगर यह इन दो कंडिशन को सटिस्फाइ करेगा तो आस को लेट आइडियल बोलेंगे आर का इसका जह फ्रेंट्स पहला कंडिशन होता है यही कंडिशन होगा फ्रेंट्स यनि एस प्लस क्या होगा सब गृफ सब ग्रूफ सब करेंच जिसका दूसरा करनिस्टन होगा माल ओंद फ्रेंच एगर आस पर बिलंग करता हो अर अगर आर पर बिलोंग करता हो फ्रेंज तो इंप्लाइज आरे बिलोंग्स टू एस यानि आरे बिलोंग्स टू एस फ्रेंज अगर होगा तो उसको हमलोग लेप्ट आइडियल बोलेंगे then we sell then we sell say as is left ideal तो फ्रेंज हम लोग आश को क्या बोलेंगे आप फ्रेंज हम लोग राइट आइडियल के डेफिनेशन को देख लिखते हैं कि आखेर में राइट आइडियल का जो डेफिनेशन होता है वहां क्या होता है देखे फ्रेंड्स राइट आइडियल ठीक फ्रेंड्स बिल्कुल आपको उसी तरह करना है जैसे हम लोगों ने यहां पर किया है फ्रेंड्स लेप्ट आइडियल में जैसे क्लिके हैं उइसे ही लिखना है कि लेट एस बी आ let s be a non non empty subset of R is said to to be a dear right ideal of R if चिक फ्रेंड्स अगर दो कंडिशन यहां पर भी अगर सेटिस्पाइड होगा तो यह हम लोग यहां लोग यहां लाइट आइडियल बोलेंगे देखे फ्रेंड्स इसका जो पहला कंडिशन है यही रहेगा एस प्लस ही जे सब गुरूफ एस प्लस इज अ सब गुरूफ और इसका जो दूसरा कंडिशन होगा फ्रेंड्स यहसे कि माल लीजी यह एगर एस पर बिलोंग कर रहा हो और अगर आर पर ब्लोंग कर रहा हो तो परनस यहां पर देखे आर ए लिक्ए देजाद्थ यहां पर यहां पर लिखेंगे जो ब्लोंग करेगा यास पर फ्रेंट रियापर हम लूग कहेंगे then वी ते से एस ईस Asta लई टर्राइट ऑस यहां पोट लेंगे सो आइडियल का डेफिनेशन है वह कुछ इस परकार चाहे है फ्रेंट्स इसका डेफिनेशन है माल लीजिए फ्रेंट्स आर को एक दीए और एस उसका नॉन इंपरी सबसेट है अगर वह दो कंडिशन को सट्टिसफाइ करता है तो वह हम लोग का आइडियल कहलाएगा पहला यह वुदिए अगर एस पर विलोंग कर रहा हो तो एये प्लस माइनस भी विलोंग करेंगना चाहिए आइज्ट पर यानि OUT प्लस क्या होगा ? एक सब गुरॉफ होगा और फ्रेंट्स ए समझ गया है थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो